हेलो दोस्तों नमस्कार आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे NTPC Green Energy Company के बारे में IPO के बारे में दोस्तों यहाँ पर आप सबको बताए NTPC नाम की पहले सी ही यह Company Market में अवलेबल है जो की Power Sector में वर्क करती है और उसी चेसा साथ NTPC की Subsidory Company NTPC Green Energy का IPO हमें अभी के टाइम मार्केट में आते वे नजर आ रहा है कब आएगा डीटेल में समझेंगे कि IPO कब आ सकता है कितनी Valuation रहेगी क्या यहाँ पर IPO का Size रहेगा वो इस वीडियो में समझने की कोसिस करेंगे Apply करने का सही तरीका कौन सा है इस बार यह IPO के मिलने के Changes कितने रहेंगे वो भी Total Detail में हम यहाँ पर Analysis करने की कोसिस करेंगे वीडियो देखिए IPO भी तक आया नहीं है तो इतना जल्दी वीडियो यहाँ पर क्यों बनाया जा रहा है रिजन दोस्तों यही है कि बस IPO में यहाँ पर इस बार मिलने के Changes जादा है तो IPO आने का टाइम जो है अल्मोश्ट एक से डेढ़ महिने में IPO आ सकता है तो अपने पास Fund यहाँ पर जरूर रखिए एंटीपीसी ग्रीन एनरजी का हमें IPO आते वे नजर आएगा रिजनली दोस्तों हमने देखा कि बहुत सरे जो रेपोटेशन कंपनियों ने IPO पॉब्लिस की है उनके IPO लिस्टिंग इन बहुत ही सांदर देखने को मिले subscription देखे IPO में क्या होता है कि एक तो subscription के उपर भी depend करता है बड़ subscription के साथ साथ क्या होता है कि company की अगर brand value है तो उसके उपर भी दोस्तों बहुत ज़दा depend करता है तो इस बार हमें क्या देखने को मिल दा है एक साथ दो बड़ी positive चीज़े देखने को मिल रही है अब बहुत सर लोग subscription और gray market premium के साथ से decide करते बट हमने क्या देखा कि aircade northern में gray market premium 50-55% था बट listing 30% के आसपास हुई वही subscription बहुत तगड़ा था बट listing के इतना मिला नहीं listing के बाद अगैन गिरे बजाज housing में हमें एक बहुत ही अच्छा subscription देखने को मिला बट बजाज housing finance को brand value भी मिली तो उस वज़े से वो overvalued होने के बाद भी जम किया तो NTPC में सेम चीज़े हो सकती है दीगे NTPC में दो benefit यहाँ पे हो सकते है एक बड़ी company है subscription एक अच्छा का सब मिल सकता है वो भी है बट उसके सासाथ NTPC जो इसकी पहले से एक company है उसका भी brand value है तो उसका भी support इस IPO को मिल सकता है listing gain के लिए जैसे कि Tata Group का Tata Technology IPO आया चाहे list होने के बाद गिरा हो बट listing gain बहुत अच्छा मिला बजाज गुरूप का बजाज finance IPO है अच्छा listing gain देखने को मिला तो दूसरी important ये भी है कि इसकी parent company की भी value है प्लस ये green energy का देखने को मिल दा है renewable energy का देखने को मिल दा है इस बज़े से आप समझ सकते हो कि renewable energy वाली company की किस परकार से अभी के time demand है तो सबसे पहले IPO के बारे में समझ लेते हैं इसका जो IPO है दोस्तो 2024 का अब तक का सबसे बड़ा IPO यहाँ पर रहने वाला है 10,000 करोड उपे company जो है market से जुटाने वाली है 10,000 करोड उपे के market में share publish करेंगी और market से 10,000 करोड उपे का fund ये इकटा करेंगे सबसे अच्छे बात दोस्तो ये है कि government company है तो हमें एक अच्छे valuation पर मिल जाएगी मतलब कि private company जो होती है दोस्तो उनका जब IPO आता है तो वो valuation कहीं न कहीं high रखते हैं higher value पर IPO को लाते बट ये government company है तो low valuation पर जैसे कि आपका IREDA low valuation पर आया था वो इससे बड़ा था बट अब ये दूसरा बड़ा IPO है जो 10,000 करोड उपे से market market से जुटाने वाले अगर financial performance दोस्तो देखा जाए तो NTPC का जो renewable energy में total अभी तक का जो revenue है annual जो revenue है वो almost हमें देखने को मिलता है 2000 करोड का जिसमें वित वरस 2024 में 47% तक की growth देखने को मिली है overall एक अच्छे कासी growth के साथ company आगे बढ़ रही है 31 March समाप तिमाई के लिए company ने 1962 करोड उपे के revenue पर 344 करोड उपे तक का profit भी किया था तो company का revenue भी better है margins भी हमें अच्छे देखने को मिलते है और जो revenue growth है वो भी यहाँ पर company का अच्छा कसा देखने को मिलता है company का यहाँ पर total जो सुद्ध run है, debt है अगर वो बात करूँ तो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा 12,324 करोड का और उसी के साथ साथ नगत की बात की जाए तो company के पास 115 करोड उपे का नगत भी हमें देखने को मिलता है Goldman की तरफ से यहाँ पर क्या कहना है Goldman की तरफ से यह कहना है कि इसका जो profit है company का NTPC Green का जो growth है वो एकदम अनुवान के अनुरूप है better देखने को मिलता है, चीजे सारी जो है वो अच्छी है NTPC Green Energy का जो भी यह IPO आएगा तो NTPC की, NTPC जो company है उसकी NTPC Green Energy में 13% हिसेदारी जो है वो हमें कम होते वे देखने को मिलेगी 13% हिसेदारी के बदले ही यह सारी चीजे हमें होते वे देखने को मिलने वाली है जो IPO जो है, 13% share सी कही न कहीं मार्केड में यह जो है लाने वाले हैं IPO का समय कौन सा हो सकता, आप दीखिए अभी तक date यहाँ पर निकल के नहीं आई है बट major जो हमें जो date सामने निकल के आते वे नजर आ रही है जो भी बड़ी research फरम जो date ला रही है वो यहाँ पर निकल के आ रही है नवंबर IPO जो है वो यहाँ पर नवंबर में आ सकता है हमारे पास normally one month का time है, पैसे इखटे करने का तो नवंबर में हमें यहाँ पर NTPC का IPO जो है वो आने की उम्मीद है निदियू प्योग, अब दिखिए यहाँ पर नॉर्मली कमपनी 10,000 करोड का fund raise करेगी तो वो fund use कहाँ पर करेगी IPO apply कैसे करना है, क्या important point रहेंगे वो भी मैं आपको बता दूँगा अब दिखिए सबसे important चीज यह है कि NTPC Green Energy का एक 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 stock आप एक एक stock आप लेगे रख लेजिए, ताकि आप शेर रोडिंग कोटा में आ जाए शेर रोडिंग कोटा के लिए eligible हो जाए company यहाँ पर 7,500 करोड उपे का जो है अपना debt clear करेगी 10,000 करोड उपे जो fund raising होगा उसमें से 7,500 debt clear करेगी 2500 करोड का अपना यहाँ पर अपने business में लगाने की कोशिस करेगी अब important चीज़ दोस्तों यहाँ पर निकल के आ जाती है कि क्या आप NTPC के share धारक है अगर आप NTPC का share खरीद लेते हैं NTPC का stock कौन सा आप Google पर सर्च कर लेना, अपने DMAT में सर्च कर लेना NTPC का share अभी आजाएगा, आपका 430 रुपे के आज पर चलता है उसका normally एक stock खरीद के रख लीजिए यह खरीद के क्यों रखना है, क्योंकि अगर आप एक stock खरीदेंगे तो NTPC के share holders में आ जाएंगे और जब आप NTPC green energy का IPO का apply करेंगे अगर आप यहाँ पर share holders बनते हो NTPC के तो क्या होगा कि retail plus shareholders दोनों में यहाँ पर एक ही DMAT से आप apply कर सकते हो तो chances थोड़े से आपके और बढ़ जाते हैं और उसी के साथ साथ यहाँ पर NTPC जो है वो दोस्तों यहाँ पर green energy में work करती है अभी के time जो company की capacity है वो total यहाँ पर जो है की 20 gigawatt तक की capacity है 2030, sorry, अभी के time जो company की capacity है वो यहाँ पर 3 gigawatt है 2027 तक 20 gigawatt capacity करने का target है 2032 तक 60 gigawatt की capacity जो है वो यह आले जाने वाले है जो कि बहुत ही अच्छी बात है अगर company आती है तो full speed से company यहाँ से group कर सकती है तो इसके उपर भी आपको ध्यान रखना है तो दीगे दोस्तों सबसे पहले अपना काम क्या करना है हमें कि share orders में यहाँ पर share orders के लिए eligible होने के लिए NTPC company का एक एक stock लेके रखना है उससे लिए हम share orders में eligible हो जाएंगे share order category में apply करने के लिए eligible हो जाएंगे जब भी company का IPO आईगा November में कहीं न कहीं हमें IPO आते में नजर आजाएगा तो इसमें क्या chances रहेंगे कि हमें यह IPO मिल सकता है देकि जो छोड़ी कमपनियां होती है जो 100, 200 करोड़, 500 करोड़, 1000 करोड़ इखटे करती है उसमें chance थोड़े कम रहते है यह बड़ी कमपनी है 10,000 करोड़ उपे का fund इखटा करेगी तो इसमें chance थोड़े से increase हो सकते हैं क्योंकि recently हमने देखा कि Ereda का IPO आया था Ereda का IPO बहुत अच्छा response दिया Listing and भी better मिला Listing and के बाद भी stock जो है continue अच्छा भागा और यह भी renewable energy में finance का काम करने वाली company थी और दूसरी important यह भी चीज है कि उस समय जिस time या IPO आया था उस time सभी PSU stock समय rocket बनते वे नजर आ रहे थे तो इस company ने कितना fund raise किया इस company ने दोस्तों यहाँ पर जो है almost 2100 करोड के आसपास का fund raise किया जहाँ पे retail subscription सिरफ 7, 8% 8 times ही हुआ मतलब कि 8 लोगों में से एक लोग को allotment मिल गया तो अब यहाँ पे यह IPO आपका कितने करोड का आ रहा है यह IPO आ रहा है आपका 10,000 करोड का तो इस बार कही ना कहीं जो रीटेल में यहाँ पर जादा subscription देखने को नहीं मिल सकता है क्योंकि रीटेल इंवेस्टर नॉर्मली अगर लगाते है इरेडा में भी इन्होंने 2100 करोड में 7 टैमी subscription किया था वलब 2100 करोड के बदले इरेडा में रीटेल इंवेस्टर ने कितना पैसा दिया था अल्मॉस्ट 15,000 करोड उपे 200 करोड मांगे थे बड़ 15,000 करोड उपे दिये तो NTPC में आपको क्या लगता है NTPC में यहाँ पर जो है कि हलंकि रीटेल पोर्शन अलग था बड़ 2100 करोड में से भी छीज़े थोड़ी नीचे थी अब यहाँ पर मेरा क्या व्यू है कि इस जो NTPC का जो IPO है उसमें यहाँ पर नॉर्मली थोड़ी सी रीटेल सस्केप्शन कम हो सकती है दूसरी चीज़ दोस्तो बजाज हाँजिंग फाइनस जहाँ पर रीटेल इंवेस्टर्स ने 6500 करोड रुपे का टोडल यह IPO था जिसमें से रीटेल इंवेस्टर्स ने 7 टाइम सस्केप्शन किया था अब देखें यह IPO आपका 10,000 करोड का होने बाला है जिसमें यहाँ पर मेरे इसाब से कही न कहीं रीटेल सस्केप्शन जो है 5 टाइम तक देखने को मिल सकता है तो जब 5 टाइम का रीटेल सस्केप्शन होगा तो कहीं न कहीं अलाटमेंट के चांजेश जो है वो थोड़े से इंक्रीज हो सकते हैं दूसरी बात दोस्तों यह भी है कि अभी के टाइम यहाँ पर जो है कि बड़ा IPO है तो अलाटमेंट मिलने की संभावना रहेगी शेयरोडिंग कोटा रहेगा आपके पास तो आप एक ही डिमेट अकाउंट से रीटेल कैटिगरी में भी अपलाई कर सकते हैं पलस शेयरोडिंग कोटा में भी आप एपलाई कर सकते हैं जो कि दोनों चीजे मतलब दोनों आपके लिए बेनिफिट रहे सकती है तो शेयरोडिंग है रीटेल में अगर होता है तो ऐसे में यहाँ पे हर 5-4 एपलीकेसंस में आपको एक व्यक्ति को अलॉट्मेंट कही न कहीं हमें मिलते वे नजर आएगा तो इस IPO की उपर नजर रखिए नॉर्मली यह जब IPO आएगा तब में डीटेल में भी अनलेसिस करके बता दूँगा बट यह IPO कहीं न कहीं हमें नवंबर के फर्स्ट वीक में देखने को मिल जाएगा मतलब की एक नवंबर से लेके दस नवंबर के बीच में हमें यह IPO लाँच होते वे नजर आ सकता है तो यह next month में कहीं न कहीं अगर आप IPO में अपलाई करना चाते हैं बड़े फंड के साथ हैचेनाई वगेरा में तो भी आप फंड की फंड इकटा करने की कोसिस कर सकते हैं क्योंकि इस IPO में नॉर्मली अगर देखा जाए जो छोटे IPO होते जिसमें retail subscription आपका 20-20-30-30-50-50 गुना होता है तो वहाँ पे तो मिलने के चांजेस ना के बराबर होते हैं बट यहाँ पे थोड़े बहुत मतलब थोड़े बहुत आपके चांजेस मतलब की 20-30% चांजेस यहाँ पे जो है हमें देखने को मिल सकते हैं तो अबराल यहाँ पर इसके उपर नजर रख सकते हैं जब IPO आएगा तो मैं आपको डीटेल एनालिसिस करके भी आपके साथ शियर करूँगा